Hello friends, welcome to HR IQ Education. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। साथ ही साथ जो भी आपकी तैयारी है वो भी अच्छी तरीके से चल रहा होगा। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए the Factories Act 1948। ठीक है, तो ये वीडियो बहुत ही एक्सक्लूसिवली एक्सप्लेन किया जाएगा इस एक्ट को। इस एक्ट का Part-1 इस वीडियो में दिया जाएगा। देखते हैं किस सेक्शन तक जाता है। इस वीडियो को ज़्यादा लेंथी बनाने की कोशिश मैं नहीं कर रहा हूँ, जितना शॉर्ट हो सके उतना बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर फिर भी कितना सेक्शन तक आज एक्सक्लूसिवली एक्सप्लेन किया जा सकता है मैं वो करूँगा। और ये जो वीडियो है ये आपके लिए जो भी नेट और जे आर एफ की एग्ज़ाम दे रहे हैं, या फिर कोई भी अगर PSUHR की तैयारी कर रहा है, या फिर I B P S specialist officer का जो एच आर का एग्ज़ाम होता है उसका भी अगर कोई तैयारी कर रहे हैं, या फिर यूपीएससी का जो एनफोर्समेंट ऑफिसर का एग्ज़ाम है उसका भी अगर कोई तैयारी कर रहे हैं, तो उस, वो सबके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही अहम रहने वाला है। क्योंकि आपका जो Factories Act है आपका 1948, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट, यानी कि ये आपका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक्ट है। इसमें 120 सेक्शंस हैं, तो सारे सेक्शंस को तो एक्सप्लेन करना ठीक नहीं होगा। जो भी आपका इम्पोर्टेंट सेक्शंस है वो सारे प्रोविजंस को मैं एक्सप्लेन करूँगा पार्ट बाय पार्ट। देखते हैं कितने पार्ट बनता है। आई होप कि 3 या फिर 4 पार्ट में ये कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही बड़ा एक्ट है और बहुत ही इम्पोर्टेंट एक्ट ये आपके लिए है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और बताइए ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा या नहीं। आपको जो भी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो सारे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में प्रोवाइड किया गया है या नहीं, ये एंड तक देख के मुझको ज़रूर बताइए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मेरा नाम है एस आर साहू और ये मेरा फेसबुक पेज, ये HR IQ Education 1 के नाम पे ट्विटर हैंडल है, और ये है मेरा टेलीग्राम ग्रुप जो कि आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें मैं डेली क्विज प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है, तो इसको जल्द से जल्द आप ज्वाइन कीजिए और ये तीनों प्लेटफॉर्म में आप, आपको नोटिफिकेशन वीडियो का मिल जाता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो lecture है। पहले हम देखते हैं कि प्रीव्यू और हिस्ट्री क्या था। इस जो 1948 में जो Factories Act बना उससे पहले जो भी एक्ट था वो कैसे था, वो कैसे बना था। ठीक है, तो first cotton textile factory of India आपका है बॉम्बे में हुआ था नाइन एटीन हंड्रेड फिफ्टी फोर में। तो first iron and steel works आपका हुआ था बिहार में 1873, शायद रिसरा, बिहार के रिसरा में शायद हुआ था, ये आप एक बार चेक कर लीजिएगा, या फिर मैं कमेंट बॉक्स में इसको बता दूंगा बिहार के कौन से एरिया में आपका ये हुआ है। पर बिहार में हुआ था आपका first iron and steel works of India. The Lancashire manufacturers of Great Britain and the philanthropist along with the social workers of India. तो इंडिया में जो फर्स्ट Factories Act बना था 1881 में, तो इसको इनिशिएट करने में किस किस का हाथ था? पहले तो आपका Lancashire manufacturers of Great Britain, Great Britain का ये जो लंकाशायर मैन्युफैक्चरर्स ये आपका टेक्सटाइल में बिजनेस करते हैं, और इंडिया का जो फिलैंथ्रोपिस्ट्स, साथ ही साथ कुछ सोशल वर्कर्स, इन सब का हाथ था इंडिया का जो फर्स्ट Factories Act बना 1888 में, इसको बनाने में, इसको इनिशिएट करने में, जो प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन इंडिया में ये इनिशिएट करने में ये दोनों चीज़ों का हाथ था, ये दोनों का हाथ था। ये दोनों का हाथ जो था ये डिफरेंट रीजन्स की वजह से था। जो लंकाशायर मैन्युफैक्चरर्स था वो ग्रेट ब्रिटेन में आपका टेक्सटाइल बिजनेस करते थे, ठीक है। पर उस टाइम में क्या हुआ कि इंडिया का टेक्सटाइल बिजनेस बहुत ही ज़्यादा ग्रो हुआ, ग्रो करने लगा, क्योंकि इंडिया में लेबर बहुत ही सस्ता था, ठीक है। लेबर को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, तो लेबर बहुत ही सस्ता मिल रहा था, तो इसके वजह से इंडिया में जो कंपनीज था, जो फैक्ट्रीज था उस टाइम पे, तो वो बहुत ही ज़्यादा टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ग्रो करने लगे। तो उनका ग्रोथ देख के ये लंकाशायर मैन्युफैक्चरर्स का जो ये जो कंपनी था वो इस बहुत सारे कंपनीज थे लंकाशायर में, तो उनका ग्रोथ के कंपैरिजन में इंडिया में जो ग्रोथ था बहुत हाई हो गया, तो उनका बिजनेस धीरे धीरे डाउन होने लगा। तो वो लोग क्या किए, वो जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो ट्राई किए कि इंडिया में कैसे एक प्रोटेक्टिव लेबर लेजिस्लेशन लाया जाए जिसके वजह से उनका जो लेबर कॉस्ट है इंडिया में वो ज़्यादा हो और जो टेक्सटाइल बिजनेस धीरे धीरे इतना ग्रो ग्रोथ उनका डाउन हो, क्योंकि अगर लेबर कॉस्ट ज़्यादा होगा तो उतना बिजनेस में फ़ायदा नहीं होगा, तो उनका ग्रोथ डाउन हो जाएगा। तो वो उनका जो कोशिश था ऐसा था। पर जो इंडिया का जो फिलैंथ्रोपिस्ट थे, साथ ही साथ जो सोशल वर्कर्स थे, उनका कोशिश ये था कि इंडिया में जो लेबरर्स हैं उनको उनका न्याय मिले, उनको उनका हक मिले, ठीक है। तो ये ये दोनों की वजह से फर्स्ट Factories Act 1888 बना पाया, हो पाया ये दोनों की वजह से। तो इसमें क्या था कि चाइल्ड लेबर पे ज़्यादा फोकस था, ये 1888 का जो एक्ट, ये चाइल्ड लेबर पे ज़्यादा फोकस था। और यहाँ पे क्या था, किन किन फैक्ट्रीज में ये लागू हो रहा था, हंड्रेड और मोर वर्कर्स जिन फैक्ट्री में काम करते थे, फोर मंथ्स इन ए ईयर, तो एक साल में अगर वो चार मंथ काम कर रहे हैं तो अगर कोई फैक्ट्री में सौ से ज़्यादा वर्कर उस फैक्ट्री में ये एक्ट लागू हो रहा था और चाइल्ड लेबर के इर्द गिर्द में ये एक्ट था, ठीक है। तो ये जो एक्ट बारह बार अमेंडमेंट किया गया, उसके बाद जो Factories Act 1948 से पहले ये जो एक्ट था ये ट्वेल्व बार ट्वेल्व टाइम्स अमेंडमेंट किया गया। तो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट सब 1891, 1911, 1922, 1934, ऐसे करके ये ट्वेल्व टाइम्स ये अमेंडमेंट किया गया।
तो 1922 का एक्ट इम्पोर्टेंट है आपके लिए, इसलिए 1922 में आपका जो डेफिनेशन दिया गया था चाइल्ड का, वो अभी तक भी बरकरार है, बिलो 15 इयर्स ऑफ एज, ठीक है। और वीकली हॉलीडे भी दिया गया था आपका पहले 1922 वाले जो एक्ट में, और ओवर टाइम रेट भी आपका दिया गया था 1922 वाला जो एक्ट में। ओवर टाइम के लिए एक फिक्स्ड रेट होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो 1922 में आपका अमेंडमेंट हुआ था, ये 1919 में जो आईएलओ बना, ठीक है, आईएलओ बनने के बाद आपका बहुत सारे सारे कंट्रीज़ इसके अंडर आ गए। तो ये एक यूनिवर्सल अमेंडमेंट करने की कोशिश किया कि लेबरर के लाइफ में कुछ इम्प्रूवमेंट लाया जाए, तो इसके वजह से 1922 में एक अमेंडमेंट लाया गया था, ठीक है। तो ये हो गया आपका इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट जो भी था। अब देखते हैं कि जो 1948 का जो एक्ट बना, इसका मेकिंग कैसे हुआ, ठीक है। तो पहले आपका बिल प्रिपेयर किया गया in the ninth meeting of the standing labour committee, यहाँ पे आपका बिल प्रिपेयर किया गया। तो बिल कहाँ से लाया गया था? Factories Act of Great Britain 1937 में ग्रेट ब्रिटेन का जो Factories Act था उस एक्ट से बिल लाया गया था। बिल इंट्रोड्यूस किया गया आपका डोमिनियन असेंबली में थर्ड दिसंबर 1947 में, ठीक है। तो बिल पास हुआ नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी एट्थ अगस्त में 1948 में बिल पास हो गया। उसके बाद ये गवर्नर जनरल का असेंट रिसीव कर लिया ट्वेंटी थर्ड सितंबर 1948। तो गवर्नर जनरल का असेंट जब रिसीव करता है ये एक्ट में तब्दील हो जाता है। तो ये एक्ट हो गया ट्वेंटी थर्ड सितंबर 1948। पर ये लागू कब से हुआ, ये डेट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये लागू हुआ came into force on first April 1949 पे ये लागू हो गया, ठीक है। ऐसा था इसका हिस्ट्री, ये कैसे बना। तो ये एक्ट में कुल मिला के आपका थ्री शेड्यूल्स और 120 सेक्शंस हैं, जो कि आपका 11 चैप्टर्स में बटे हुए हैं, ठीक है। एक सब चैप्टर सब चैप्टर भी है उसके अंदर, चैप्टर फोर के अंदर एक सब चैप्टर भी है, पर ये 11 चैप्टर्स में बटे हुए हैं, 120 सेक्शंस एंड थ्री शेड्यूल्स, ठीक है। होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो पहले हम देख लेते हैं ये तीन शेड्यूल और 11 चैप्टर्स क्या क्या है। फर्स्ट शेड्यूल आपका है the list of industries involving hazardous processes, ठीक है। तो सेकेंड शेड्यूल आपका है permissible limit of certain chemical substances, C H E यहाँ पे chemical substances in work environment, यह है आपका सेकंड शेड्यूल। और थर्ड शेड्यूल आपका क्या है, लिस्ट ऑफ नोटिफाइबल डिजीजेस। ये सब आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ये बार बार पूछे जाते हैं। कौन सी शेड्यूल में Factories Act का थर्ड शेड्यूल में क्या है, या फिर नोटिफाइबल डिजीज Factories Act का कौन सी शेड्यूल में है, या फिर Factories Act में कुल मिला के कितना शेड्यूल है, ये सब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में।
ठीक है, तो शेड्यूल ये हो गया आपका शेड्यूल। अब देखते हैं चैप्टर्स क्या क्या है। फर्स्ट चैप्टर आपका है प्रिलिमिनरी, सेकेंड चैप्टर आपका है द इंस्पेक्टिंग स्टाफ, थर्ड है आपका हेल्थ, देन आपका सेफ्टी आपका फोर्थ चैप्टर। और मैं जैसे कि बोला था फोर्थ चैप्टर में एक सब चैप्टर भी है, चैप्टर आई वी ए आपका provisions relating to hazardous processes. तो हैजर्डस प्रोसेसेस का जो भी प्रोविजंस है वो सेफ्टी के अंडर ही आता है। ठीक है, तो ये है आपका एक सब चैप्टर। और चैप्टर भी आपका है वेलफेयर, देन नेक्स्ट चैप्टर आपका है working hours of adults, chapter seven आपका है एम्प्लॉयमेंट ऑफ यंग पर्सन्स, और चैप्टर एट आपका है एनुअल लीव विथ वेजेस, और आपका चैप्टर नाइन आपका है स्पेशल प्रोविजंस कुछ है चैप्टर नाइन में, और पेनल्टीज जो भी है वो सब आपका चैप्टर टेन में है, और चैप्टर इलेवन आपका सप्लीमेंटल है। ठीक है, तो धीरे धीरे वो सब डिस्कस करते जाएंगे। पहले आपका चैप्टर वन देखते हैं प्रिलिमिनरी। तो प्रिलिमिनरी में आपका है फर्स्ट सेक्शन में आपका है short title, extent and commencement. तो शॉर्ट टाइटल आपका टाइटल क्या है इस एक्ट का, the Factories Act 1948। तो एक्सटेंड ये किस हद तक एक्सटेंड करता है, it extends to whole of India, India के सारे पार्ट में ये एक्सटेंड करता है। तो इसका कमेंसमेंट कब हुआ था, it came into force on, जो केम इनटू फोर्स है ये आपका एनफोर्समेंट डेट है, यह है आपका फर्स्ट अप्रैल 1949। ठीक है, तो इंटरप्रिटेशन में आपका सेकंड सेक्शन में आपका इंटरप्रिटेशन है, ये डेफिनेशन नहीं है सेकंड सेक्शन में, ये है आपका इंटरप्रिटेशन, इसको आपको याद रखना है, क्योंकि अगर पूछा जाता है कि Factories Act में इंटरप्रिटेशन कौन सी सेक्शन में है, तो यह है आपका सेक्शन टू। ये आपका डेफिनेशन ज़्यादातर एक्ट में डेफिनेशन के रूप में दिया जाता है, पर यहाँ पे इंटर इंटरप्रिटेशन के रूप में दिया गया है। ठीक है, तो इंटरप्रिटेशन में आपका जो सेक्शन टू ए है आपका अडल्ट, इसका जो अडल्ट में क्या कौन कौन आते हैं, completed the persons who are who completed eighteen year eighteen years of age, जो पर्सन्स आपका eighteen year of age complete कर चुके हैं उसको हम अडल्ट बोलेंगे। तो यहाँ पे जो अठारह साल कंप्लीट कर चुके हैं जो एम्प्लॉयज़, उसको हम अडल्ट बोलेंगे। ठीक है, तो चैप्टर जो सेक्शंस टू बी में आपका है एडोलसेंट। एडोलसेंट क्या है, कौन है आपका, जो आपका पंद्रह साल कंप्लीट कर चुके हैं पर अठारह साल कंप्लीट नहीं किए हैं। तो पंद्रह साल से लेकर अठारह साल के बीच में जो है वो उसको हम पंद्रह साल से ज़्यादा और अठारह साल के से कम उसको हम एडोलसेंट बोलेंगे। तो नेक्स्ट है आपका कैलेंडर ईयर। ये कैलेंडर ईयर कब शुरू होता है, फ्रॉम जनवरी वन से लेकर आपका ट्वेल्व मंथ तक कैलेंडर ईयर चलता है। ये है आपका section two B B. Section two C में आपका चाइल्ड का डेफिनेशन, चाइल्ड का इंटरप्रिटेशन दिया गया है जो कि आपका पंद्रह साल कंप्लीट नहीं किए हैं। ठीक है, ये आपका 1922 का जो अमेंडमेंट हुआ था फर्स्ट Factories Act में, इसमें भी यही डेफिनेशन दिया गया था चाइल्ड का। ठीक है, तो यहाँ पे इंटरप्रिटेशन में पंद्रह साल के अंदर जो है उसको हम चाइल्ड बोलेंगे। तो कॉम्पिटेंट पर्सन नेक्स्ट है आपका सेक्शन टू सी ए में आपका कॉम्पिटेंट पर्सन है।
तो कॉम्पिटेंट पर्सन को रिकॉग्नाइज कौन करता है? यहाँ पे चीफ इंस्पेक्टर कॉम्पिटेंट पर्सन को रिकॉग्नाइज करता है। तो सेक्शन टू सी बी में आपका हैजर्डस प्रोसेस का इंटरप्रिटेशन दिया गया है। सेक्शन टू डी में आपका यंग पर्सन का इंटरप्रिटेशन दिया गया है। यंग पर्सन हम किसको बोलेंगे? जो कि चाइल्ड है या फिर एडोलसेंट है। चाइल्ड और एडोलसेंट ये दोनों को हम यंग पर्सन बोल सकते हैं, यानी कि जो भी आपका बिलो 18 ईयर्स ऑफ एज है उनको हम यंग पर्सन बोल सकते हैं। इसका है आपका सेक्शन टू डी के अंदर। तो सेक्शन टू के में आपका है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आता है सेक्शन टू के में, और सेक्शन टू एल में आपका आता है वर्कर का इंटरप्रिटेशन। तो यहाँ पे वर्कर को जो भी डेफिनेशन दिया गया है या फिर जो भी इंटरप्रिटेशन दिया गया है ये देख लेते हैं। एनी पर्सन एम्प्लॉयड डायरेक्टली और through agent, through any agency, through contractor और through contractor with और without the knowledge of the principal employer. अगर कोई पर्सन यहाँ पे डायरेक्टली एम्प्लॉय होता है या फिर कोई एजेंसी के थ्रू एम्प्लॉय होता है या फिर कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू एम्प्लॉय होता है, पर यहाँ पे प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जान सकता है, नहीं भी जान सकता है। प्रिंसिपल एम्प्लॉयर के नॉलेज के बिना भी अगर एम्प्लॉय होता है तभी भी हम उसको वर्कर बोलेंगे। तो यहाँ पे कोई भी आर्म्ड फोर्सेस का, यूनियन का जो आर्म्ड फोर्सेस होता है उसका कोई भी मेंबर यहाँ पे हम उस, उनको वर्कर नहीं बोल सकते, वो वर्कर पे इंक्लूड नहीं होते। ठीक है, ये हो गया आपका वर्कर्स। तो अब देखते हैं फैक्ट्री के इंटरप्रिटेशन में क्या है। फैक्ट्री का इंटरप्रिटेशन आपका दिया गया है सेक्शन टू एम में। ठीक है, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, जहाँ पे 10 या फिर उससे ज़्यादा वर्कर काम कर रहे हैं, अगर कोई एक दिन भी अगर पिछले 12 महीने में काम कर दिए तो वो भी आपका फैक्ट्री में गिना जाएगा, पर वहाँ पे आपका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होना चाहिए और ये पावर सप्लाई वहाँ पे रहना चाहिए अगर 10 या फिर उससे ज़्यादा वर्कर काम किए। ये, ये हो गया आपका एक। पर अगर 20 या फिर उससे ज़्यादा वर्कर काम करते हैं तो वहाँ पे पावर सप्लाई की कोई ज़रूरत नहीं, पर वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होना चाहिए और वो कोई एक दिन भी अगर काम किए पिछले 12 महीने में तो वो भी फैक्ट्री में आपका गिना जाएगा। ठीक है, ये हो गया आपका फैक्ट्री का इंटरप्रिटेशन। तो फैक्ट्री में आपका क्या है, state government have the power to apply the act to any premises. तो स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर होता है कि वो कोई भी प्रीमिसेस पे ये एक्ट लागू कर दे। ठीक है, पर ये किसी भी प्रीमिसेस पे लागू नहीं होगा जो भी, जो प्रीमिसेस में आपका कोई भी वर्कर अपने ही फैमिली मेम्बर के साथ अगर सिर्फ अपने फैमिली मेम्बर के साथ अगर वो काम कर रहा है, ठीक है, तो कोई भी वर्क अगर ऐसे हो रहा है तो उसको, उसके उसके ऊपर ये Factories Act लागू नहीं हो सकता। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका है। तो आपका Occupier का इंटरप्रिटेशन दिया गया है सेक्शन टू एन में। ठीक है, Occupier कौन होता है, who has the ultimate control over the affairs of the factory. तो फैक्ट्री पे जिसका सुप्रीम कंट्रोल होता है, जिसका अल्टीमेट कंट्रोल होता है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे Occupier. ठीक है, ये भी आपका एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये सारे सेक्शंस आपको याद रखना चाहिए, सेक्शंस और प्रोविजंस। ठीक है, तो आपका सेक्शन फोर एंड फाइव में क्या दिया गया है? Power power to declare different departments to be separate factories और two or more factories to be a single factory. तो इसका पावर किसके पास होता है? State गवर्नमेंट के पास। और power to exempt during public emergency, तो पब्लिक इमरजेंसी जो वार या फिर इंटरनल कोई प्रॉब्लम्स हो गया उसके हिसाब से जो पब्लिक इमरजेंसी अराइज होता है उसके दौरान भी पावर किसके पास पास होता है, या एक्ट का कोई भी प्रोविजंस या फिर सारे प्रोविजंस एग्जेम्प्ट करने के लिए किसके पास होता है पावर, ये पावर भी आपका होता है State गवर्नमेंट। तो ये पहला वाला पॉइंट आपका क्या था फोर्थ सेक्शन में आपका, कोई भी अगर दो डिपार्टमेंट, दो या फिर उससे ज़्यादा डिपार्टमेंट है सेपरेट डिपार्टमेंट, तो उसको सेपरेट फैक्ट्री के रूप में पावर है State गवर्नमेंट का, उसको डिक्लेयर कर सकता है कि ये सेपरेट फैक्ट्री है। अगर दो या फिर उससे ज़्यादा फैक्ट्रीज होता है यहाँ पे कहीं पे भी, उस दोनों को मिला के एक सिंगल फैक्ट्री के रूप में भी State गवर्नमेंट यहाँ पे उसके पास पावर है, वो उसको डिसाइड कर सकता है। ठीक है, ये हो गया आपका सेक्शन फाइव, सेक्शन फोर एंड फाइव। तो सेक्शन सिक्स आपका क्या है? Approval, licensing and registration of factories. ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या है, State गवर्नमेंट के पास ही अथॉरिटी होता है कि वो रूल, कोई भी रूल फ्रेम कर सकता है ये तीनों के रिगार्डिंग, अप्रूवल, लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन ऑफ फैक्ट्रीज, ये तीनों के रिगार्डिंग कोई भी रूल कौन फ्रेम करेगा यहाँ पे, State गवर्नमेंट फ्रेम कर सकता है, उसके पास अथॉरिटी रहता है। If on the application for permission for the construction और extension of any factory और क्लास और description of factories sent to the state government और chief inspector by registered post and no order is communicated to the applicant within three months, the permission for, uh, for the said application shall be deemed to have been granted. तो यहाँ पे एप्लीकेंट को क्या करना पड़ता है कि अगर अपने फैक्ट्री को वो एक्सटेंड कर रहा है, अगर फैक्ट्री का कोई नई प्रीमिसेस, नई कंस्ट्रक्शन अगर बना रहा है, कोई भी कंस्ट्रक्शन हो गया, ठीक है, तो उसके रिगार्डिंग उसको क्या होता है कि अप्लाई करना पड़ता है। किसको कि उसको State गवर्नमेंट को अप्लाई करना पड़ता है या फिर चीफ इंस्पेक्टर को अप्लाई करना पड़ता है थ्रू रजिस्टर्ड पोस्ट। ठीक है, रजिस्टर्ड पोस्ट में उसको अप्लाई करना पड़ता है उसके रिगार्डिंग। अगर उसके जो एप्लीकेशन जिस दिन वो सेंड किया उस दिन से लेकर तीन महीने के अंदर अंदर उसके एप्लीकेशन का अगर कोई भी ऑर्डर उसके रिगार्डिंग State गवर्नमेंट या फिर चीफ इंस्पेक्टर अगर इशू नहीं किए हैं कोई भी ऑर्डर, तो माना जाएगा कि वो वो इसको परमिशन मिल गया। अगर तीन महीने के अंदर अंदर कोई भी ऑर्डर State गवर्नमेंट या फिर चीफ इंस्पेक्टर चीफ इंस्पेक्टर के द्वारा अगर कोई भी ऑर्डर इशू नहीं किया गया तो समझो कि उसका एप्लीकेशन ग्रांटेड हो गया, वो वहाँ पे कुछ भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे और एक भी है, अगर वो उसका जो एप्लीकेशन अगर रिजेक्ट कर दिया गया State गवर्नमेंट या फिर चीफ इंस्पेक्टर के द्वारा, तो उस केस में उस केस में क्या होता है कि वो तीस दिन के अंदर अंदर उस अपील कर सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट को। अगर State गवर्नमेंट में, State गवर्नमेंट State गवर्नमेंट में अगर रिजेक्ट किया है State गवर्नमेंट ने तो सेंट्रल गवर्नमेंट को अपील कर सकता है। अगर चीफ इंस्पेक्टर रिजेक्ट कर दिया तो यहाँ पे अगर और कोई रूप में ये रिजेक्ट हुआ तो उस, उसको ये State गवर्नमेंट को अपील कर सकता है। तो इसमें आपका जो लाइसेंसिंग भी आता है, लाइसेंसिंग या फिर रजिस्ट्रेशन, ये सारे के लिए भी अगर जो एप्लीकेशन है उसको भी अगर यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया उसके हिसाब से ये अपील करता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेक्शन सिक्स। तो सेक्शन सेवन में आपका क्या है, नोटिस बाय द Occupier. तो यहाँ पे Occupier कौन कौन सी केस में नोटिस देता है, तो Occupier कोई भी प्रीमिसेस को ऑक्यूपाई करने से पहले या फिर उसको कोई भी प्रीमिसेस में फैक्ट्री बनाने से पहले एक नोटिस देता है चीफ इंस्पेक्टर को, ठीक है। तो वो जो रिटर्न नोटिस होता है वो फिफ्टीन पंद्रह दिन से पहले जो ऑक्यूपाई करना होता है उसके पंद्रह दिन से पहले वो नोटिस देना पड़ता है उसको, ठीक है। तो Occupier और एक बार भी नोटिस देता है, वो तीस दिन से पहले ये नोटिस देता है चीफ इंस्पेक्टर को। The occupier shall send a written notice to, to the chief inspector within thirty days of the commencement of the act for all the establishment which comes under the act for the first time. तो कोई भी जितने भी एस्टेब्लिशमेंट है जो कि आपका act के अंदर फर्स्ट टाइम act के अंडर आ रहा है, तो उस केस में जो Occupier है उसको तीस दिन से पहले, जो तीस दिन से पहले नहीं, जब act का कमेंसमेंट हो रहा है उसके बाद में तीस दिन के अंदर अंदर वो उसको नोटिस देता है किसको, चीफ इंस्पेक्टर को, ठीक है, उसके रिगार्डिंग। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका है the occupier shall send a written notice, written notice to the chief inspector. इस केस में भी रिटन नोटिस दे रहा है चीफ इंस्पेक्टर को thirty days before the commencement of the work in a factory. अगर कोई फैक्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, पर वो फैक्ट्री साल भर में एक सौ अस्सी दिन से कम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग का काम हो रहा है, एक सौ अस्सी दिन से कम, लेस देन वन एटी डेज, ठीक है, तो उस फैक्ट्री के हिसाब से Occupier को एक रिटर्न नोटिस देना पड़ेगा चीफ इंस्पेक्टर को। जिस दिन ये काम शुरू हुआ उससे पहले तीस दिन से उसके पहले तीस दिन पहले उसको नोटिस देना पड़ेगा चीफ इंस्पेक्टर को, ठीक है। कौन कौन सी फैक्ट्री में, जहां आपका 180 डेज से कम, लेस देन 180 डेज आपका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। तो अगर कोई नया मैनेजर भी अपॉइंट हो रहा है कोई भी अगर फैक्ट्री में, तो Occupier को एक रिटर्न नोटिस देना पड़ेगा इंस्पेक्टर को, ठीक है, इंस्पेक्टर को रिटर्न नोटिस देना पड़ेगा और उसका कॉपी एक, उसका एक कॉपी देना पड़ेगा किसको, चीफ इंस्पेक्टर को, within seven days from the person taking charge. जब वो पर्सन को ड्यूटी दिया गया उससे सेवन सात दिन के अंदर अंदर ही ये नोटिस और उसका कॉपी देना पड़ेगा Occupier को। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका है inspectors. State government has the power to appoint, तो inspector, chief inspector, joint chief inspector, additional chief inspector, deputy chief inspector, ये सारे जो हैं उनको अपॉइंट करने का अथॉरिटी, अपॉइंट करने का पावर किसके पास है? आपका स्टेट गवर्नमेंट के पास। Every district magistrate shall be an inspector for his district. तो जितने भी डिस्ट्रिक्ट आपका है उसका जो मैजिस्ट्रेट होते हैं वो अपने डिस्ट्रिक्ट में इंस्पेक्टर का काम निभाएंगे, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो नेक्स्ट है आपका सेक्शन 10। तो दोस्तों ये जो लेक्चर है आपको कैसा लग रहा है ये आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, ठीक है। तो सेक्शन 10 देखते हैं, certifying surgeons. Certifying सर्जन आपका स्टेट गवर्नमेंट जो होता है वो अपॉइंट करता है क्वालिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर को एज certifying surgeons. तो इनका काम क्या होता है? To examine and give certificate to young persons and the persons engaged in dangerous occupations. तो यंग पर्सन को certificate, physical certificate, health certificate उनको देना पड़ता है, और जो भी डेंजरस ऑक्यूपेशंस में रहते हैं उनको भी एग्जामाइन करके उनको सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि आप काम करने के लिए फिट हो। तो ये सर्टिफिकेट कौन देता है? certifying सर्जन, ठीक है। उनको एग्जामाइन भी करता है और सर्टिफिकेट भी देता है। और certifying सर्जन को कौन अपॉइंट करता है? स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं चैप्टर 3 जो कि आपका है हेल्थ। तो हेल्थ में आपका पहला सेक्शन आपका है क्लीनलीनेस। तो हेल्थ में जितना भी सेक्शन है वो सब आपको याद रख लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और सेक्शन और प्रोविजन ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो हेल्थ का पहला सेक्शन आपका है क्लीनलीनेस, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका disposal of waste and effluents, उसके बाद आपका वेंटिलेशन एंड टेम्परेचर, उसके बाद आपका डस्ट एंड फ्यूम्स, देन आपका artificial humidification, then overcrowding, then lighting, then आपका ड्रिंकिंग वाटर। तो आपका नेक्स्ट ड्रिंकिंग वाटर, वाटर के बाद आपका लैट्रिन एंड यूरिनल्स, और लास्ट आपका है स्पिटून्स। तो ये सारे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको याद रख लेना चाहिए। मैं ऐसे याद रखता हूँ कि सी, इसका जो फर्स्ट लेटर है इसको याद रखना हूँ, C D V D A old L S, ठीक है, C D V D A old L S L S, ऐसे मैं याद रखता हूँ। तो ये आपको याद रखने में शायद हेल्प कर सकता है। पर आप किसी भी तरीके से किसी भी टेक्निक को मिला के अगर उसको याद रखना चाहते हैं तो याद रख सकते हैं, ठीक है। तो आप, हम अब देखते हैं क्लीनलीनेस में आपका क्या है। तो यहाँ पे फ्लोर क्लीनिंग होना चाहिए once per week, colour washing और वाइट वॉशिंग होना चाहिए वंस फॉर 14 मंथ्स। और आपका रिपेंटिंग, यहाँ पे टी है, रिपेंटिंग और रिवार्निशिंग जो होता है वो 5 साल में एक बार हो सकता है और 3 साल में भी एक बार हो सकता है। कब 5 साल में एक बार होगा? जब आपका कोई भी पेंटिंग प्रीवियसली हुआ होगा, अगर वाटर वाशे वाटर वॉशेबल वाटर पेंट, हाँ वॉशेबल वाटर पेंट के अलावा अगर कोई भी पेंटिंग से अगर आपका प्रीवियसली पेंट किया गया होगा तो उस टाइम पे आपका वाटर जो आपका रिपेंटिंग और रिवर्निशिंग है वो आपका पाँच साल में एक बार होगा। पर अगर तीन साल में एक बार कब होगा, जब आपका वॉशेबल वाटर पेंट में पिछली बार अगर पेंट किया है तो तीन साल में एक बार ये होगा। ठीक है, ये हो गया आपका क्लीनलीनेस। तो ट्वेल्थ सेक्शन आपका है disposal of waste and effluents. इसका इतना इंपॉर्टेंट कुछ नहीं था प्रोविजन में, बस आपको ट्वेल्थ सेक्शन क्या है ये याद रखना है। और थर्टीन थर्टींथ में आपका है वेंटिलेशन एंड टेम्परेचर, फोर्टीन में आपका है डस्ट एंड फ्यूम्स, फिफ्टीन में आपका है आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन। तो यहाँ पे जो आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन के लिए जो वाटर यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करने के लिए वर्क प्लेसेस में, वर्किंग प्लेसेस में, तो वो प्यूरिफाइड होना चाहिए या फिर ड्रिंकिंग वाटर होना चाहिए या फिर पब्लिक प्लेसेस में जो पब्लिक यूज़ के लिए जो जो वाटर होता है उसमें ये होना चाहिए, ये यूज़ होना चाहिए उसमें से। ठीक है, तो नेक्स्ट है आपका सिक्सटीन्थ सेक्शन आपका ओवर क्राउडिंग। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसका प्रोविजंस, क्योंकि आपका जिस दिन एक्ट शुरू हुआ, जिस दिन एक्ट का कमेंसमेंट किया गया, उस दिन तक जितने भी फैक्ट्रीज उस दिन तक बने थे उस सारे फैक्ट्रीज में आपका 9.9 क्यूबिक मीटर स्पेस पर एवरी वर्कर आपका होना चाहिए। और जिस दिन ये एक्ट कमेंसमेंट हुआ उसके बाद जितने भी फैक्ट्रीज बने हैं वो सारे फैक्ट्रीज में आपका 14.2 cubic metre space पर एवरी वर्कर होना चाहिए। ठीक है, for the factories built after the commencement of this act. No account of space more than 4.2 meters above floor level of the room. तो रूम का जो फ्लोर लेवल है 4.2 मीटर्स हाइट में अगर कोई काम कर रहे हैं उस उसके हिसाब से ये जो स्पेस है वो ये काम नहीं करता उस टाइम पे। तो नेक्स्ट है आपका chief inspector has the power to specify the maximum number of persons employed in a room. कोई भी अगर रूम में कितने नंबर ऑफ पर्सन्स एम्प्लॉयड होने चाहिए वो कौन स्पेसिफाई करता है, वो आपका चीफ इंस्पेक्टर के पास पावर होता है, उसके पास अथॉरिटी होता है ये स्पेसिफाई करने के लिए कितने एक रूम में कितने मेंबर होंगे। ठीक है, तो ये एक्सेप्शनल पावर आपका चीफ इंस्पेक्टर के पास रहता है। तो सेवनटीन सेक्शन आपका लाइटिंग है, जो कि ठीक से लाइटिंग होना चाहिए आपका रूम, ठीक है, सफिशिएंट लाइटिंग। तो आपका नेक्स्ट है आपका एटीन आपका है ड्रिंकिंग वाटर। तो ड्रिंकिंग वाटर आपका कोई भी कॉन्टामिनेटेड प्लेस या फिर लैट्रिन यूरिनल या फिर कोई भी कॉन्टामिनेटेड प्लेस अगर हो गया उनमें से सिक्स मीटर मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए आपका कोई भी ड्रिंकिंग वाटर का जो पाइप्स होगा या फिर ड्रिंकिंग वाटर जिसमें से अवेलेबल होगा वो सिक्स मीटर मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए कोई भी कॉन्टामिनेटेड प्लेस से। तो यहाँ पे कूलिंग ड्रिंकिंग वाटर का फैसिलिटी कहाँ दिया जाएगा, cooling drinking water during hot weathers. तो गर्मी के मौसम में आपका ठंडा पानी कहाँ दिया जाएगा, जहाँ आपका 250 से ज़्यादा वर्कर काम कर रहे होंगे। 250 से ज़्यादा मतलब 250 भी अगर होंगे तभी भी नहीं होगा, मिनिमम 251 वर्कर्स यहाँ पे चाहिए। दो सौ मोर देन टू टू फिफ्टी वर्कर्स लिखा है तो 251 वर्कर्स यहाँ पे चाहिए मिनिमम, ठीक है, 250 से ज़्यादा।
तो नेक्स्ट है आपका latrines and urinals. In every factory separate enclosed accommodation for male and female workers. तो ये जो लैट्रिन्स एंड यूरिनल्स ये सारे फैक्ट्री में होंगे, कितने नंबर्स का होंगे ये डिसाइड करेगा कौन, चीफ इंस्पेक्टर डिसाइड करेगा, ठीक है। चीफ इंस्पेक्टर ने इसको डिसाइड करता है State गवर्नमेंट कि कितने नंबर का लैट्रिन और यूरिनल कोई भी फैक्ट्री में होंगे, कितने नंबर्स, उनका नंबर्स डिसाइड करता है आपका State गवर्नमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हर फैक्ट्री में होना चाहिए लैट्रिन एंड यूरिनल। ये जो वर्कर्स होते हैं उनको अवेलेबल होना चाहिए उनके वर्किंग प्लेस के आसपास ही। तो सेपरेट एनक्लोज्ड अकोमोडेशन भी होना चाहिए मेल एंड फीमेल वर्कर्स को हर फैक्ट्री में, ठीक है। तो जहाँ पे आपका 250 या फिर उससे ज़्यादा, 250 या फिर नहीं मोर देन 250, तो जो 250 से ज़्यादा वर्कर जो भी फैक्ट्री में अगर एम्प्लॉयड होंगे, जैसे कि यहाँ पे 250 से ज़्यादा था तो यहाँ पे भी 250 से ज़्यादा वर्कर कोई भी फैक्ट्री में अगर एम्प्लॉयड होंगे तो उस केस में क्या होगा, all latrines and urinals are prescribed sanitary types. तो यहाँ पे कुछ रूल्स लागू हो जाएंगे लैट्रिन्स एंड यूरिनल्स में। तो उनका फ्लोर्स और वॉल्स जो है अप टू 90 सेंटीमीटर हाइट, वहाँ पे ये ग्लेज टाइल्स लगेगा और ये वॉश्ड एंड क्लीन्ड होगा once per every 7 days with detergents and disinfectants और बोथ। तो डिटर्जेंट और डिसइनफेक्टेंट यूज होके ये वॉश और क्लीन होगा वंस पर एवरी 7 डेज, जहाँ पे आपका 250 से ज़्यादा वर्कर एम्प्लॉयड होंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट सेक्शन आपका है स्पिटून्स। एवरी फैक्ट्री यहाँ पे सफिशिएंट नंबर ऑफ स्पिटून होना चाहिए सारे फैक्ट्री में। और अगर आप स्पिट करते हैं, अगर आप थूकते हैं, जो थूकदाना है ये स्पिटून है, तो उससे बाहर अगर फैक्ट्री के प्रीमिसेस में अगर आप कहीं थूकते हैं तो उसके हिसाब से आपको पेनल्टी दिया जाएगा रुपीज़ फाइव, आपको पेनल्टी देना पड़ेगा, ठीक है। तो आई थिंक आज के लिए इतना रहना काफ़ी है, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही लेंदी अभी तक तो बन गया है, इतना लेंदी बनना ठीक नहीं है, तो आपको समझने में तकलीफ़ होगा और आज हम ज़्यादा कुछ देखेंगे। तो सेक्शन 20 तक आज देख लेते हैं, ठीक है। तो ये, ये आपका एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये वीडियो? आई थिंक कि सारा जो जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सारे मैंने कवर किया हुआ है। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्द ही इसके नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे। तब तक गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।